सो गाइज Android 15 का बेटा टू वर्जन यहाँ पर रिलीज़ हो गया है और बहुत सारे फीचर्स गाइज Android 15 में हमको देखने को मिलने वाले हैं। तो कौन कौन से फीचर्स है और सच में बहुत ही कमाल के फीचर्स हैं। मतलब Android 15 में अब लग रहा है कि हाँ यार कुछ तो मतलब एंड्रॉयड में अब नया होने लगा है। तो काफ़ी सारे फीचर्स हैं, सारे फीचर्स मैं आपको बताऊंगा, मतलब सारे तो नहीं बताएंगे, कुछ मेन फीचर्स यहाँ पर आपको बताए हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो इंतज़ार करना, वन प्लस के कुछ फ़ोन्स में अब ये जो है अपडेट जो है आप यूज़ कर सकते हो, क्योंकि इसका बेटा जो है वन प्लस पे भी टेस्ट किया गया था। तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना, लाइक की कमी नहीं होनी चाहिए। काफ़ी रिसर्च करके आपके लिए वीडियो बनाते हैं, लिखे हुए हमने बिल्कुल जो सारे नए फीचर्स है वो आपके लिए लिख कर लाए हैं। तो यार शेयर बनता है, सब्सक्राइब कर लो, ऐसी ही वीडियोज़ यहाँ पर आती रहेंगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले तो बहुत सारे लोगों के ये मन में सवाल है कि यार Android 15 की चर्चा है तो कब से सुनने को मिल रही है, आएगा कब? तो भाई यहाँ पर बस इसका इंतज़ार बहुत ही जल्द खत्म होने वाला है। पहले इसका बेटा वन रिलीज़ हुआ था, उस समय मैंने शायद वीडियो बनाई थी, अब बेटा टू रिलीज़ हो गया है और अब बहुत ही जल्द स्टेबल वर्जन भी आएगा और सबसे पहले पिक्सल नाइन सीरीज़ है जो उसमें आएगा, ये कहा जा रहा है। तो वेट करते हैं, जैसे पिक्सल नाइन सीरीज़ में आता है उसके बाद ये सभी फ़ोन्स में धीरे धीरे आने लगेगा। मतलब मान के चलो कि इस साल के एंड तक आपको जो है Android 15 की शुरुआत होते हुए देखने को मिल जाएगी। अब इसमें जो है बहुत ही बढ़िया बढ़िया फीचर्स भी आ रहे हैं। शुरुआत करते हैं हम लोग पहले फीचर से, पूरे फीचर आपके लिए लिखे हैं मैंने।
Lock, lock and hide sensitive apps.
अब यहाँ पर ये क्या है, lock and hide hide sensitive apps. Guys यहाँ पर आपको पता है कि आप एप्लीकेशंस को लॉक कर सकते हो, है ना, ऐप लॉक लगा सकते हो। ये भी सब फ़ोन में नहीं मिलता फीचर, बस रेडमी के फ़ोन में मिलता है कुछ कुछ, और आप जो है हाइड कर सकते हो। तो अब यहाँ पर इस चीज़ को इंप्रूवमेंट होने वाला है इसमें, मतलब आप स्पेसिफिकली फोल्डर्स बना सकते हो जिसमें आप जो एप्लीकेशन हाइड करना चाहो वो हाइड करके रख सकते हो, है ना, उस पर आप जो है लॉक लगा सकते हो। मतलब कुल मिलाकर एक प्राइवेसी फीचर है जो आपके एप्लीकेशंस को है ना बचाएगा, सेंसिटिव एप्लीकेशंस को जो है औरों को देखने से बच, देखने से बचाएगा। तो ये फीचर बहुत ही बढ़िया आने वाला है प्राइवेसी से संबंधित कि आप एप्लीकेशंस को और भी इफेक्टिव तरीके से लॉक एंड हाइड कर सकते हो।
Background apps restrictions.
अब यहाँ पर ये बैकग्राउंड ऐप्स रिस्ट्रिक्शन, गाइस यहाँ पर आपको पता है ना एंड्रॉयड एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है और मतलब इसमें भैया खुल्लम खुल्ले जो है काम चलते हैं। यहाँ पर बहुत सारे लोग जो है एप्लीकेशंस इंस्टॉल करते हैं और उन बाद में कभी यूज़ भी नहीं करते। अब वो बैकग्राउंड में जो है वर्क करती रहती है, करती रहती है और उस वजह से उनको ये भी नहीं पता चलता कि कितने उनके रिसोर्सेज जो है जा रहे हैं फ़ोन के, कितनी बैटरी बैकअप जा रहा है। हाँ, हालांकि आप रिस्ट्रिक्शंस ज़रूर लगा सकते हो सेटिंग से जाके, बट फिर भी लोग नहीं करते ये स्टेप्स, लोगों को नहीं याद रहता है कुछ भी। अब Android 15 में ये चीज़ खुद ही होने वाली है, क्योंकि हम इसको स्मार्टफोन बोलते हैं तो स्मार्ट चीज़ें अपने आप होनी चाहिए। मतलब यहाँ पर आपका फ़ोन डिटेक्ट करेगा कि क्या आप यूज़ कर रहे हो, क्या यूज़ नहीं कर रहे हो। जो आप यूज़ नहीं करोगे उस पर जो है समय समय पर बैकग्राउंड ऐप्स पर ये रिस्ट्रिक्शन लगाता रहेगा, जिससे कि आपके रिसोर्सेज बहुत कम खर्च होंगे, आपकी बैटरी बहुत ज़्यादा बचने वाली है। तो अब आपको इसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि भैया बैकग्राउंड ऐप्स को बंद करें चालू करें, फ़ोन आपका खुद देख लेगा Android 15 में।
Use two application One times multitasking improvement.
तो ये बहुत ही बेहतरीन है। मल्टीटास्किंग में इंप्रूवमेंट हुई है। मल्टीटास्किंग क्या होता है कि मतलब आप एक साथ जो है व्हाट्सएप भी यूज़ कर रहे हो, इंस्टाग्राम भी यूज़ कर रहे हो, यूट्यूब भी यूज़ कर रहे हो, तो अब इसमें भी इंप्रूवमेंट होगी कि आप इजीली स्विच कर पाओगे। और दूसरा यहाँ पर एक ऐप पेयरिंग नाम का फीचर आया है, जिसका अर्थ ये है कि आप जो है एक ही समय पर दो एप्लीकेशंस को ला सकते हो, मतलब लॉन्च कर सकते हो। मतलब स्प्लिट स्क्रीन का यूज़ कर देते ना आप, तो ये वैसा ही कुछ होगा। मतलब एक आप जो है दोनों एप्लीकेशंस को ओपन कर सकते हो, यूट्यूब और व्हाट्सएप। तो अब इससे क्या होगा कि आप जो है दोनों एप्लीकेशंस को एक समय पर यूज़ कर सकते हो। स्प्लिट स्क्रीन जैसा पूरा नहीं होगा ये, उससे एडवांस होगा, उससे इफेक्टिव होगा। तो आप देख रहे हो इन्होंने आइडियाज़ तो अपने से ही लिए हैं कि एंड्रॉयड के कौन से ऐसे फीचर्स उठाएं और इम्प्रूवमेंट करें भैया, है ना, क्योंकि मोस्टली फीचर्स यहाँ पर है ऑलरेडी, लॉक वाला हो गया और हाइड वाला हो गया, बस इनको एडवांसमेंट करी गई है, है ना। तो आप समझ रहे हो ना एंड्रॉइड कितनी चालाकी से खेल रहा है यहाँ पर।
Satellite connectivity.
Satellite connectivity, इसके बारे में पहले बात कर चुका हूँ, डेडिकेटेड वीडियो बनाई है, बहुत बेहतरीन फीचर है, है ना। मतलब आप इमरजेंसी सिचुएशंस में जहाँ आपके नेटवर्क नहीं आ रहे तो आप किसी से भी मदद ले सकते हो, आपका फ़ोन सैटेलाइट से कनेक्टेड होगा और आप जो है कॉल लगा सकते हो इमरजेंसी सिचुएशन में। तो यहाँ पर इसके लिए हार्डवेयर भी कैपेबल होना ज़रूरी है। सॉफ्टवेयर पर तो ये फीचर एंड्रॉइड 15 से आ जाएगा और हार्डवेयर में भी ये फीचर जो है आने लगेंगे। तो इसके बारे में तो डेडिकेटेड वीडियो आप देखना अगर आपको जानना है तो, बहुत बढ़िया फीचर है।
Battery improvement and performance improvement.
तो यही है कि अब अब मान लो आपके बैकग्राउंड ऐप्स पर रिस्ट्रिक्शन लग रही है, है ना, फालतू रिसोर्स खर्च नहीं हो रहे, तो ऑब्वियसली आपका जो परफॉर्मेंस है वो इंप्रूवमेंट होगा, है ना। कैसे? क्योंकि आपका प्रोसेसर जो है एक्स्ट्रा रिसोर्सेज यूज़ नहीं करेगा ना, और बैटरी भी इंप्रूवमेंट होगी। और बैटरी आप ना नोटिस करोगे एकदम से, जैसे आपने एंड्रॉइड 15 में अपडेट किया कि भैया बैटरी कितनी मस्त चल रही है यार मेरे फ़ोन की, तो यही कुछ रीज़न है एंड्रॉयड ने जो है बहुत ही ज़्यादा इंप्रूवमेंट किया है इन चीज़ों में।
New anti-theft lock feature.
ये फीचर बहुत ही चर्चे में है, new anti theft lock feature. अब भैया कभी-कभी क्या होता है, फ़ोन जो है हम जा रहे हैं कहीं भी, कोई भी जो है लेकर चला जाता है। सबसे पहले चोर का काम यही होता है कि वो जो है आपका मोबाइल डेटा बंद करे, आपके फ़ोन को इंटरनेट से डिस्कनेक्ट करे, जिससे कि उसको ट्रैक ना किया जा सके। लेकिन अब आपका फ़ोन जो है सेंसर्स के द्वारा डिटेक्ट करेगा, क्योंकि भैया चोर फ़ोन लेके भागेगा, है ना, वो खड़ा तो रहेगा नहीं वहाँ पर, धीरे धीरे तो चलेगा नहीं। तो अब जैसे ही वो भागेगा आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली लॉक हो जाएगा और एक अलार्म आपको दे देगा, शायद अलार्म तो शायद नहीं देगा, है ना, लेकिन आपका फ़ोन लॉक हो जाएगा। देखते पड़ते हैं इसको।
New anti-theft lock feature.
Okay, anti anti theft lock feature है, मतलब जैसे ही कोई भी भागेगा आपका फ़ोन लेकर आपका लॉक हो जाएगा फ़ोन और वो खुलेगा नहीं, तो अब उसमें कोई भी कुछ भी एक्टिविटी नहीं कर सकता, नेट बंद नहीं कर सकता, कुछ भी नहीं कर सकता, है ना। और दूसरा, अगर कोई आपके फ़ोन का नेट बंद कर रहा है, डिस्कनेक्ट करने की कोशिश कर रहा है और वो आपका फ़ोन डिटेक्ट करता है कि हाँ भैया चोर है आप नहीं हो, तो भी आपका फ़ोन जो है लॉक हो जाएगा और उसको जो है ऑफलाइन भी ट्रैक ट्रैक किया जा सकता है। ये भी फीचर पर एंड्रॉयड 15 में काम हो रहा है। मतलब आपका फ़ोन गुमा है, फाइंड माई डिवाइस ऑफलाइन भी काम करेगा, आप ऑफलाइन भी उस फ़ोन को डिटेक्ट कर सकते हो, है ना। पता नहीं कैसे होगा, लेकिन ये होगा भाई, क्योंकि ये बहुत ही चर्चे में फीचर है और सबसे बड़ा फीचर यही है एंड्रॉइड 15 का। तो अब जो है काफ़ी सारा, काफ़ी चीज़ें जो है कम होंगी, मतलब फ़ोन जो है चोरी होने काफ़ी ज़्यादा कम हो सकते हैं। तो वेट करते हैं इस फीचर का और ज़रूर हम देखना चाहेंगे कैसे ये फीचर काम करता है।
New app archiving.
Feature.
Okay यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर में आपको एक ऐप आर्काइव का फीचर मिलता है, जिस पर मैंने भी बात की है। अब यहाँ पर आपका Android 15 ऑटोमेटिकली काम करेगा। जी हाँ सब कुछ आपको जो है अब खुद ही मिलेगा करा हुआ। आपको खुद नहीं कुछ करना पड़ेगा। मतलब जो एप्लीकेशन आप रेयरली यूज़ करते हो या यूज़ ही नहीं करते तो ऑटोमेटिकली जो है उसको ये आर्काइव कर देगा, जिससे आप जो है उसका ऐप डेटा डिलीट नहीं होगा, बस आप उसको यूज़ नहीं कर पाओगे और आपकी स्टोरेज नहीं लेगा। तो जब भी आपको फ्यूचर में कभी भी आवश्यकता पड़े तो आप उसको अनहाइड या अनआर्काइव कर सकते हो और यूज़ कर सकते हो, है ना। आर्काइव का मतलब सिर्फ़ इतना है कि वो एप्लीकेशन आपका जो भी स्टोरेज ले रहा है वो नहीं लेगा और आपका डेटा डिलीट नहीं होगा, है ना। मतलब अनइंस्टॉल नहीं होगा, ये आधा अनइंस्टॉल होगा ऐसा।
With Android 15, users can share or record just an app window rather than the entire device screen. End of field.
ये एंड वाला ऑप्शन है और सबसे बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन ऑप्शन है। अब यहाँ पर हम, मैं भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, है ना, आप भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हो या कहीं पर भी कोई भी मीटिंग आप स्क्रीन शेयरिंग करते हो। अब कंप्यूटर में तो ये आपको ऑप्शन मिलता है कि आप जो है पूरी स्क्रीन शेयर करना चाहते हो या कोई स्पेसिफिक विंडो शेयर करना चाहते हो, लेकिन अब ये फीचर बहुत ही जल्द एंड्रॉयड में आने वाला है। मतलब आप कोई भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहे हो तो आप सिर्फ एक इंटायर विंडो ही शेयर कर सकते हो, आपको पूरी इंटायर स्क्रीन शेयर नहीं करनी पड़ेगी। मतलब मान लो हमको सिर्फ व्हाट्सएप ही दिखाना है वीडियो में, तो व्हाट्सएप की स्क्रीन शेयर होगी, बाकी ये जो नोटपैड खोला है मैंने, है ना, होम स्क्रीन पर आया, वो कुछ भी शेयर नहीं होगा। तो सोचो इससे आपकी कितनी ज़्यादा प्राइवेसी बढ़ने वाली है, क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्डिंग मतलब आपकी स्क्रीन दिख रही है पूरी फ़ोन पर, जो भी आपके फ़ोन में नोटिफिकेशन आएगा वो सब दिखाई देगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग में। लेकिन अब ये चीज़ इंप्रूव होने वाली है और Android 15 से आपके फ़ोन की सिर्फ और सिर्फ वही चीज़ शेयर होगी जो आप करना चाहोगे। तो मतलब यार सच में अब लग रहा है कि हाँ यार एंड्रॉयड में कुछ काम हुआ है, क्योंकि 13, 14, 12 तो ऐसे ढीले ढीले से आए थे दोस्तों, इतना कुछ बड़ा आया नहीं था। लेकिन ये सारे फीचर्स जो Android 15 में आ रहे हैं बहुत ही बढ़िया है। अभी तो ये ऐसे फीचर्स है जो गूगल रोल आउट करेगा। अभी जो कस्टमाइज फ़ोन है, है ना, जैसे ये रेडमी, ओप्पो, वीवो, इन सब में तो और भी अपने भी फीचर्स आएंगे। और हो सकता है ये जो मैंने फीचर बताया इनमें से कुछ फीचर काट भी दें भैया, क्योंकि अपने जो है फीचर्स लाते हैं और वो पुराने काट देते हैं। लेकिन हाँ, पिक्सल के जो फ़ोन होंगे और मतलब जो गूगल से पावर्ड होंगे, जो स्टॉक एंड्रॉइड होंगे, उनमें तो आपको फीचर्स देखने को मिलेंगे ही। तो भैया ये कुछ कहानी है Android 15 की, काफ़ी बढ़िया बढ़िया फीचर जो है यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो आप जो है ज़रूर इन फीचर्स का यूज़ करना। और कैसे लगा आपको फीचर्स, कौन सा फीचर सबसे बढ़िया लगा कमेंट करके बताओ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो, ऐसी ही वीडियोज़ आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग और पेज से जुड़ सकते हो। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आपको कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।